हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET 2023 रजिस्ट्रेशन डेट के बारे में। साथ में दोस्तों, आपका जो Cast Certificate है, अगर वो दो से तीन साल पुराना हो गया है तो क्या वो चलेगा, और State Domicile भी क्या आपको नया बनवाना है, इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। और NEET 2020 का थ्री का एग्ज़ाम जो है दोस्तों, वो या तो सात मई को ही हो जाएगा दोस्तों, या फिर वो ग्यारह या अठारह जून को होगा, जो कि NDTV Times of India source के अकॉर्डिंग जो मीटिंग हुई थी उसमें बोला गया था। तो दोस्तों, कुछ चैनल्स पर जो है Application Date या रजिस्ट्रेशन डेट को लेकर के जो कुछ फेक वीडियोज वायरल की जा रही है दोस्तों, तो वो आपको नहीं देखनी है। अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे ही कोई आएगा हम आपको बता देंगे। मेन बात अब आती है दोस्तों Cast Certificate की। Cast Certificate जो है दोस्तों, अगर आपका 2019 या 20 में बना है तो वो नहीं चलने वाला है दोस्तों। मैं तो कहूँगा अभी जो है 2023 आ रहा है, नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आप जो है 2023 का ही अपना Cast Certificate नया बनवा लें दोस्तों, या दोस्तों आप अपना Cast Certificate नया बनवा लें। और अब आप कहोगे कि अगर आपका 2022 का सर्टिफिकेट है तो क्या वो चल जाएगा? तो हाँ, वो चल जाएगा, लेकिन दोस्तों अगर आपका दो से तीन साल ज़्यादा पुराना हो गया है तो आप उस कंडीशन में नया Cast Certificate बनवा लें। State Domicile दोस्तों छः महीने ही पुराना होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि आपका एग्ज़ाम जो है वो मई या जून में होने वाला है, तो आप अप्रैल के आसपास या फिर मई के आसपास अपना State Domicile बनवा लें। और दोस्तों इससे क्या होगा कि आपका जो डोमिसाइल है वो पुराना नहीं होगा। और दोस्तों Exam Date की बात करूँ तो या तो सात मई को ही हो जाएगा, जो मोस्ट प्रोबेबली होना चाहिए था, लेकिन हो सकता है दोस्तों धीरे धीरे करके टाइम जो है आपका कट किया जाए, क्योंकि पिछली बार जो है आपका जुलाई में हुआ, अब की बार जो हो सकता है कि जून में लिया जाए। तो ग्यारह जून मोस्ट प्रोबेबली मान के चलिएगा। बाकी सात मई के लिए अपनी तैयारी ज़रूर रखिएगा दोस्तों। और ऐसी ही और वीडियो हम आपको जो है टाइम टू टाइम देते रहेंगे, जो भी जानकारी आपको चाहिए वो हम प्रोवाइड करवाएंगे। नीट की कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है दोस्तों, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, वो भी हम आपको बताएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।